दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक बर फिर से आई चलते हैं बिहार की ताज़ा खबरों की ओर लेकिन उसे पहले अगर आपने अभीते की सेनल को सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब कर ले जिसे कि आपको बिहार की ताज़ा खबर रोजाना मिलती रहे पहले विखवर केंद सरकार ने दी खुसकबरी अब मिले का पुराने पेंशन योजना का लाव देश भर में ओल्ड पेंशन योजना को लागू करने की मांग करमचारी के द्वरा की जा रही है और इस पेंशन योजना को कई उपीय सासित राजियों में लागू कर दिया गया है वहीं आम आदिवी पार्टी सासित पंजाम में भी इसे लागू करने का फैसलर किया गया है लंबे इंतिजार के बाद केंशन सरकार की तरफ से भी इसको लेकर केंदरी करमचारी को खुशकाबरी दी गई केंदरी करमचारी को पुरानी पेंशन ब्यवस्ता का लाग मिलेगा फिर भी आपको बताते कि पुरानी पेंसन विवस्ता का लाव सभी क्रमचारी को नहीं दिया जाएगा बनके इसका लाव कुछ क्रमचारी को मिलेगा और इसके बादे सभी क्रमचारी को पुरानी पेंसन विवस्ता का लाव देने के बारे में सोचा जाएगा अलकुर विकासेर इंसान पार्टी ने अमर सहीद जुबा साहनी की सहरत दिवस मनाया इस मौके पर उत्तर परदेश पिहार और जहारखन के पार्टी प्राधिकारी उपस्तित रहे जापर बियाईपी के प्रमुख मुकेश सैंदी ने 25 जुलाई को पट्टा में फूलन देव मुकेश सैंदी ने किन सरकार पर खटाक्स करते हुए कहा कि जिस सरकार को आज स्कूल अस्पताल बनानी चाहिए वो आज मंदिर बना रही है अलकर राजे के सभी जिरों में तेनात होगी इमर्जेंसी रिस्पॉंस टीम अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस रहेंगे स्टी आरेप की जबान बिहार के लोगों को बाल बुकंप बजरपाज जैसी आपदाओं से बचाने और उन तक रहत पहुचाने के लिए सभी जि जिमांचल में जटका देने की तैयारे में हैं ओवैसी ए आई एमाईयम चीफ और हैदराबाद की सांसद असादुद्दिन ओवैसी बिहार के पुर्णिया और खिसनगर्ज में 18-19 मार्ज को अधिकार पदियातर निकालेंगे पार्टी की राजिकाई के अध्यक्ष अक्तर बीजेपी में सामिल होकी जदियू छोड़ने वाली पूर्व सांसद राजपुद्द बोड हो सकता है प्रभावित मुख्यमंतरी नेतिस कुमार और जदियू को बिहार में कमजोर करने की कवायद में लगी भाजपा एक और बड़ा जटका देने की तैयारी में है जमोई में नावाली के साथ दुसकर्म पिड़ता के बयान पर परोसी युवक के खिलाब फाय अर धर्ज बियार के जमोई जिले में नावाली के साथ दुसकर्म का मामला सामने आया अंधेरी रात का फाइदा उठा कर परोसी युवक ने नावाली को अकेला देखकर इस जाम दिया अल्खर लालु परिवार पर एडी की घरवाई से भढ़का आरजेटी सलक पर उतरने की दिये धमकी बीजेपी बोली उफ्षाने की और एकोसिस लालु परिवार के कई सलस्यों के घर पर जमीन के बदले नौकरी मामले में एडी की च्छाप एमारे के वाद की सियासत गर्मा गई है बीजेपी प्रवक्ता संतोस पाठक ने कहा कि पिछले कई सालों से लालु परिवार पर कारवाई हो रही है पर कोई सलक पर नहीं आया अलकर विश्वस्तरिये बनेगा बिहार का मुझपरपूर रेलवे जक्षन दो फेज में पूरा होगा काम बिहार में राजानी पतना के बाद प्रमुख सहर मुझपरपूर रेलवे जक्षन को विश्वस्तरिये बनाए जाएगा और यह काम दो फेज में किया जाएगा पर अलकर नौकरी के बदले जमीन घुठारे के मामले में लालो परिवार के करीवियों पर एड़ी की छापेमारी के वाद सियासत करवा गई है अब इस मामले में बिहार के उपो मोखियों अंतरी तेश्वी आदब खुल कर सामने आए और भाते अंदर पार्टी पर जोटार हमला के वज़ाए रेड के बाद हस्ताक्षर किये जाने वाले पंचनामे की सूची सारजुनिक कर देनी चाहिए हलकर सिवानन्तिवारी ने आरजडी की राज्य परिशत की बैठक में च्छा माँ पहले कहा था कि विपक्षी पार्टीओं को एक जूट करना तराजु पर मेठक तॉनने जैसा है अब एक मातर रास्ता है हलकरल एंड फोर जॉब स्कैम में एडी की टीम लालु यादब और उनके करिबियों से पूस्ताच कर रही है टीम ने लालु यादब की बेटियों के घर कारवाई की इस दोरान तेस्वी यादब की पतनी राजशरी भी मौजूद रही रासे प्रेगनेंट है और पाला से पंदरा घंटे टीम की छब एमारी चलती रही तेस्वी यादब की बहन रोहिनी अचारियर ने ट्यूट कर कहा कि अगर भावी को या उनके होने वाले बच्चे को कुछ हुआ तो इसका जिमेदार कौन होगा इनसानियत के नाम पर तो बच्चों और प्रेगनेंट की भावी को तंग ना करें हाना कि गैनेकोलोजिस्ट ने कहा कि तनाव से बेबी के अरली बॉर्ण होने का खत्रा भी रहता है अलकर कौनेस नेतरी प्रियंका गांधी ने ट्यूट कर चितामनीती है कि जनता सब देख रही है और इसका इसाब करेगी लालू परिवार पर CBI और ED की दविश के बाद ये बाते कही गई ट्यूट में प्रियंका गांधी ने कहा कि भाजबस सरकार विपक्ष की मुखर आवाजों से इतनी भैवित क्यों है सरकार सारे हतकंडे अपना कर बस विपक्ष की ना जुकने वाली आवाजों को दवाने की राजनेती कर रही है बिहार के उपमोख्यमंतरी तेस्वी अदब जी पर एजेंसियों की कारवाई इसी राजनेती से प्रेरित है और जनता सब देख रही है अल्गर जमीन के बदले नौकली के मामले में इनफोर्स्मेंट डिपार्टमेंट ने कहा कि 600 करोड की करवड़ी है तेस्वी का 4 लग का बंगला 1.500 करोड का है रिल्वे में नौकली के बदले जमीन मामले की जाच कर रही इडी ने कहा कि अब तक की जाच में 600 करोड उपे की अवैद कमाई का पता चला है 3.500 करोड उपे अचल संपत्ति के रूप में है वहीं 800 करोड का ट्रांजेक्शन कई बेनामी दारों के जरिये किया गया इडी ने बताया कि छापे में 1 करोड नगद 900 डॉलर 540 ग्राम सोने के सेक्की और 1.5 किलोग्राम सेरिक सोने के जेवर बरामत किये गया है संपत्ति से जोड़ी दस्तावेज भी बरामत किये गया है सेक्पूरा में पूलिस पर हमला कर बदमासों को छोड़ाने मामले में करभाई की गई है कुर्वन थनाद अध्यक्टर नितिसकुमार सहीत 9 पुलिस कर्मियों के उपर ग्रामिनों ने हमला कर दिया था वहीं फरार गोसित अपराधी को छोड़ा लेने के मामलें पुलिस ने कारवाई करते हुए सद्रद प्रखंड के सद्रद मैदान गाउं से सब बदमासों को गिरफतार किया है। विश्विद्याले लंबित परिक्षाओं के आयुजन का सलसला सुरू करने जा रही है। वास थिरी अस्टेंड रोड से पांस लाके समान की चोरी हो गई। चोरी कारों बिर्दावन से आये दीपक कुमार समेच छा कलाकारों पर है। दीपक पर मंतरी को फोन कर जानमाल की छती पहुचाने की धंकी देने का भी आरोप है। मिसाल ने दर्ज केस में लिखा कि होली के मौके पर बिर्दावन के दीपक और उसके पांच साथियों को कला प्रस्तूति के लिए बुलाये गया था। अगर बिहार में S3N2 की दस्तक पटना की महला संक्रमित। कोरोना की तरह लंक्स पर कर रहा टैक पटना में S3N2 इंफ्लुएंजा बारिस ने दस्तक दे दी है। और बिहार में S3N2 इंफ्लुएंजा का या पहला मामला है इस बारिस का कोरोना जैसा एफ्ट है और यह सीधे लंक्स पर एटैक करता है। OPD में दिखाने के दौरान महला मरिस का सैंपल लिया गया था जाच में S3N2 से परित होने की पुष्टी हुई है और यह जानकारी RMI के निरेसक डॉक्टर कृष्णा पांडे ने दी और बताया कि OPD में इस मैने 21 सैंपल की जाच हुई है जिसमें एक सैंपल पॉजिटिव पाए गया अजिकर आजिके मुझपरपुर जिले में 18 मा की मासूम से दरिंदगी खेलने के दौरान नावालिक की चचेरे भाई ने उठाकर ले गया और फिर किया रेप और उसे गोद में लेकर अपने कमरे में ले गया यह गट्ना मुझपरपुर जिले के कुर्णी थना छेतर के गाउं की मामला सामने आने के वाद इलाके में संसनी फैल गई है पुलिस इस मामले में कारवाई कर रही है